मेरा नाम सुमित है। मैं कुछ सालों पहले दुबई में नौकरी करने के लिए गया था। मैं वहाँ पर फैक्ट्री में नौकरी करता था। दोस्तों, आप नए हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और मुझे वहाँ पर एक विदेशी लड़की मिल गई। वह मुझे पसंद आ गई थी और इसीलिए मैंने उससे शादी कर ली, लेकिन उस लड़की की फैमिली विदेश में ही रहती थी। मेरी शादी के पाँच महीने बाद ही फैक्ट्री में एक हादसा होने की वजह से मेरा एक हाथ कट गया। मेरा एक हाथ कट जाने की वजह से मैं लाचार हो गया था। यह दिन मेरी ज़िंदगी का सबसे बुरा दिन था। इससे पहले मैं अच्छे पैसे भी कमाता था। मैं गांव में अपनी फैमिली को भी पैसे भेजा करता था, लेकिन अब मेरा एक हाथ नहीं था और मेरी एक टांग में फ्रैक्चर भी हो गया था, जिससे मैं चल तो पाता था, लेकिन मुझे चलने में बहुत दिक्कत आती थी और मैं लाचार हो गया था। अब जबकि मेरी शादी हो गई थी और मेरा कोई ऐसा सहारा नहीं था जो मुझे कमा कर दे, और इसीलिए अब मुझे ही कुछ करना था। मेरी पत्नी ने मुझे एक एक आइडिया दिया कि क्यों ना मैं मिठाई बनाती हूँ और आप हमारे इस छोटे से घर में ही छोटी सी बैठक बनी हुई है, वहीं पर मेरी बनाई हुई मिठाई बेच लिया करो। मुझे अपनी पत्नी का यह आइडिया काफ़ी पसंद आया और इसीलिए मैंने अपने घर की बैठक में मिठाई बेचना शुरू कर दी। मेरी पत्नी सारा दिन घर में रहती और मैं बैठक में बैठकर मिठाई बेचा करता था। मुझे यह काम शुरू किए हुए लगभग दस दिन हो गया था, लेकिन मेरी सारी मिठाई रखी की रखी रह जाती थी। मेरा एक जानने वाला था जो मिठाई बनाने का सामान मार्केट से लाकर मेरी पत्नी को देकर चला जाता था। मैंने अपनी पत्नी से कहा था कि शुद्ध मिठाई बनाया करो, मिठाई में कभी मिलावट मत करना, क्योंकि मैं बहुत ही ईमानदार इंसान था और सारे काम ईमानदारी से करता था। मैं नहीं चाहता था कि मेरी मिठाई से लोगों को कोई नुकसान पहुंचे। मैंने अपनी पत्नी से कहा, पहले ही मुझ पर इतना बड़ा हादसा गुजर चुका है, इसीलिए मैं कोई बेईमानी नहीं करना चाहता और शुद्ध मिठाई बेचूंगा, जिससे लोगों को, को नुकसान नहीं पहुंचे, बल्कि मिठाई खाने से उनकी सेहत अच्छी हो। लेकिन मुझे अपनी दुकान पर बैठे हुए पूरा पूरा दिन गुजर जाता था, कोई मिठाई खरीदने ही नहीं आता था। हमारे घर में एक ही फ्रिज थी, वह भी बहुत छोटी थी और मैं बासी मिठाई अपने कस्टमर को नहीं बेचना चाहता था। मेरी पत्नी कहती कि अगर हम मिठाई फ्रिज में नहीं रखेंगे तो वह ख़राब हो जाएगी। मेरी पत्नी ने सारी मिठाई ली और मोहल्ले के सारे बच्चों में बांट दी। मेरी पत्नी का नाम सोनिया था और वह वह इंडियन थी, लेकिन वह विदेश में रहती थी, लेकिन यहाँ पर वह अपने किसी रिश्तेदार के यहाँ पर आई हुई थी। जब मैं यहाँ अपनी फैक्ट्री में काम करता था तब मुझे वह पसंद आ गई थी, इसीलिए मैंने उससे शादी करने के लिए कहा।
सोनिया ने जब अपने माता पिता से हमारे बारे में बात की तो उसके माता पिता भी हमारी शादी के लिए तैयार हो गए थे। और जब मैंने अपने पेरेंट्स से पूछा तो वह भी हमारी शादी के लिए तैयार हो गए थे। हमने बड़ी सादगी से ही शादी की थी। हम दोनों की फैमिली हमारी शादी के दिन के लिए अपने घर आ गई थी। अब जबकि मैं दुबई में ही काम करता था, इसलिए मैंने यहाँ पर एक किराए का मकान लिया और अपनी पत्नी के साथ इस किराए के मकान में शिफ्ट हो गया था। मेरी पत्नी हर दो महीने में यहाँ पर आती जाती रहती थी, इसलिए वह यहाँ की हर चीज़ को जानती थी और उसे यहाँ के हर रास्ते के बारे में मालूम था। मेरी पत्नी बहुत खूबसूरत थी। मैं भी कोई कम खूबसूरत नहीं था। मैं बहुत स्मार्ट हूँ। मेरे माता पिता ने सोनिया को कहा भी था कि तुम हमारे साथ चलो, लेकिन वह मेरा साथ छोड़कर कहीं नहीं गई। और मेरी शादी के पूरे एक महीने बाद मेरे साथ यह हादसा हो गया था, जिसकी वजह से मेरा एक हाथ कट गया और मेरी एक टांग में फ्रैक्चर हो गया। यहाँ दुबई में मैं किसी को नहीं जानता था, लेकिन सोनिया की यहाँ पर सबसे जान पहचान थी, क्योंकि वह जब अपने रिश्तेदार के यहाँ यहाँ पर हर दो महीने में आती थी तो लगभग दो महीने यहाँ गुजार कर ही जाती थी। अब जब मेरे साथ यह हादसा हो गया तो मेरे माता पिता ने मुझसे बहुत कहा कि तुम अपने यहाँ वापस आ जाओ, लेकिन मैं गांव वापस नहीं जा सकता था, क्योंकि गांव में मुझे अपने हिसाब का कोई काम नहीं मिल रहा था, क्योंकि मैं पढ़ा लिखा भी नहीं था। और मेरा मानना यह है कि अनपढ़ इंसान की कोई वैल्यू नहीं होती। बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्हें नौकरी आसानी से मिल पाती है। इसलिए मैं चुपचाप दुबई चला आया था और यहाँ पर एक फैक्ट्री में नौकरी कर रहा था। यहाँ मुझे पैसे अच्छे मिल जाते थे। इस वजह से मेरे घर के हालात भी बेहतर हो गए थे। मेरे माता पिता भी खुश रहने लगे थे। हमारे घर से गरीबी दूर हो गई थी। मुझे दुबई में नौकरी करते हुए पूरे एक साल हो गए थे, इसलिए मुझे यहाँ की ही आदत पड़ गई थी। मैं यहाँ से नहीं जाना चाहता था, इसलिए मैं अपनी पत्नी को लेकर परमानेंट यहीं पर शिफ्ट हो गया था। मेरी पत्नी ने भी कहा था कि चलो हम यहाँ से चलते हैं, लेकिन मैं गांव जाकर अपने माता पिता पर बोझ नहीं बनना चाहता था, क्योंकि मेरे पिता भी बूढ़े हो चुके थे। घर में मेरे दो भैया और दो भाभियां भी रहती थी थीं। वह लोग सोचते कि अब यह लाचार हो गया है और हम पर बोझ बनने के लिए हमारे पास आ गया, इसकी मजबूरी है, इसीलिए यह हमारे पास आ गया। लेकिन मैं तो बहुत ईमानदार और खुददार इंसान था, इसीलिए मैं किसी का सहारा नहीं लेना चाहता था। मैंने अपनी पत्नी से कहा, मैं नहीं जाऊंगा, लेकिन यहीं पर रहकर कुछ दूसरा काम कर लूंगा। अभी मेरी टांग का फ्रैक्चर भी ठीक नहीं हुआ था, लेकिन मैं बैठकर मिठाई बेचने लगा था। कोई दूसरा काम भी मुझे नहीं आता था, लेकिन जब इंसान का हाथ नहीं होता तो वह भला कोई दूसरा काम कैसे कर सकता है।
मेरा सीधा हाथ कट गया था, जबकि सीधे हाथ से तो बहुत सारे काम किए जा सकते हैं। मैं बहुत मजबूर और लाचार हो गया था। मैं मिठाई बेचने की बहुत कोशिश करता, लेकिन मेरी मिठाई बीच ही नहीं रही थी। बची हुई मिठाई तो हमें बच्चों में बांटनी पड़ जाती थी। मैं बहुत परेशान हो गया था। पूरे एक हफ्ते की मिठाई रोज़ बच्चों में बांटनी पड़ रही थी। मैं बहुत परेशान था, क्योंकि कि इस तरह से तो कुछ नहीं होने वाला था। जो मेरे जुटाए हुए पैसे थे वह मिठाई के सामान में खर्च हो चुके थे। अब मैं बहुत परेशान हो गया था। मेरे पास जुड़े हुए पैसे भी नहीं बचे थे। मेरी पत्नी बहुत अच्छी थी, वह मेरा बहुत ख्याल रखती थी और बड़ी मेहनत से मिठाई तैयार करती थी। इस हादसे के बावजूद भी वह मेरी बहुत मदद कर रही थी। उसने मुझसे वादा किया था कि वो मुझे छोड़कर कभी नहीं जाएगी और हमेशा इसी तरह से मेरा साथ देगी। मैं तो बिल्कुल लाचार हो गया था, इसलिए मेरे सारे काम भी वही किया करती थी। उसे घर के काम भी करने होते थे और मेरे काम भी करने होते थे, और अब तो वह मिठाई भी बनाने लगी थी। मेरी पत्नी सच में बहुत अच्छी औरत थी। वह बहुत सीधी और मेहनती थी। इस मुश्किल की घड़ी में भी वह मेरा बहुत साथ दे रही थी। अगले दिन भी यही हुआ कि मेरी मिठाई नहीं बिक सकी और ख़राब होने के डर से मेरी पत्नी ने उसे बच्चों में बांट दिया। मेरी पत्नी मुझसे कहने लगी कि इस तरह से तो रोज़ हमारा नुकसान ही हो रहा है और अब आगे मिठाई के लिए हमारे पास पैसे नहीं बचे। इस तरह से कैसे काम चलेगा और हमारी आने वाली ज़िंदगी कैसे गुजरेगी? मैं भी बहुत ज़्यादा परेशान हो गया था। मेरे पास अपनी पत्नी के सवाल का कोई जवाब मौजूद नहीं था। अपनी पत्नी से बात करते करते मेरी आंखों में आंसू आ गए थे और फिर मेरी पत्नी भी रोने लगी थी। मेरी पत्नी मुझे तसल्ली देने लगी और कहने लगी कि फिक्र मत करो, सब कुछ ठीक हो जाएगा, भगवान सब ठीक कर देगा, आप परेशान क्यों होते हो, मैं हूं ना आपके साथ, सब कुछ ठीक हो जाएगा। मेरी पत्नी ज़्यादातर यहाँ पर आती जाती रहती थी, इसीलिए वह बहुत अच्छी दुबई भाषा बोलती थी, लेकिन वह इंडियन थी। मेरी पत्नी बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी। उसे देखकर तो मुझे कभी-कभी यह अफसोस होता था कि कहीं मेरी पत्नी यह ना सोचे कि मैं अब उसके काबिल नहीं रहा, और मुझे यह डर रहने लगा था कि कहीं मेरी पत्नी मुझे मुझे छोड़कर ना चली जाए। लेकिन मेरी पत्नी कहती थी कि तुम फिक्र मत करो, मैं सब कुछ जानती हूँ, मैं सब कुछ ठीक कर दूंगी, मैं हमेशा आपका साथ दूंगी और कभी बुरे हालात में आपको अकेला छोड़कर नहीं जाऊंगी। लेकिन आगे क्या होगा, अब मुझे इस बात की टेंशन रहने लगी थी। फिर मेरी पत्नी ने मुझे एक सॉल्यूशन बताया, जिसे सुनकर मैं नाराज़ भी हो गया था। मैंने अपनी पत्नी से कहा कि मैं नहीं चाहता कि मेरी पत्नी को दूसरा कोई मर्द देखे, तो तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं है। मेरी पत्नी कहना चाह रही थी कि मैं तुम्हारी जगह पर मिठाई बेचती हूँ। मैंने कहा कि मुझे यह बात पसंद नहीं कि तुम दुकान पर बैठकर मिठाई बेचो और दूसरे मर्द आकर तुम्हारी तरफ नज़र डाले। ये बात मुझे बिल्कुल पसंद नहीं, और यह आइडिया तुम्हारे दिमाग में आखिर कहाँ से आया?
मैंने कहा, मैं ऐसा कभी नहीं होने दूंगा और तुम्हें कभी दुकान पर बैठने की परमिशन नहीं दूंगा। मेरी पत्नी कहने लगी, यह हमारी दुकान नहीं है, बल्कि यह तो हमारे घर में बना हुआ छोटा सा कमरा है और मुझे कहीं दूसरी जगह तो नहीं जाना, अपने घर में बैठकर ही तो मिठाई बेचनी है। लेकिन मैं आगे नहीं बैठूंगी, बल्कि मैं तो साइड में होकर बैठ जाया करूंगी। मोहल्ले की औरतों को अगर पता चलेगा कि इस दुकान पर औरत बैठकर मिठाई बेचती है तो आदमियों के साथ साथ औरतें भी मिठाई लेने के लिए आया करेंगी। मर्द तो ज़्यादातर नौकरी पर चले जाते हैं, इसलिए औरतों को भी मिठाई की ज़रूरत होती होगी, वो खुद ही आकर ले जाया करेंगी। मेरी पत्नी की यह बात तो बिल्कुल सही थी कि औरतों को देखकर औरत दुकान से मिठाई लेकर चली जाएंगी और हमारे मोहल्ले में वैसे भी औरतों को सामान लेने की बहुत दिक्कत होती थी। और यह बात भी सही थी कि यह कोई दुकान नहीं बल्कि यह तो हमारे घर का कमरा था और मेरी पत्नी अपने घर में ही तो बैठेगी। फिर भी मुझे यह बात पसंद नहीं थी, लेकिन हालात के बारे में सोचते हुए मैंने अपनी पत्नी को परमिशन दे दी। फिर अगले दिन मुझे खबर मिली कि गांव से मेरी पत्नी की बहन शिखा आ रही है। वह मेरी तबीयत देखने के लिए आ रही थी। वह कुछ देर अपनी बहन के साथ बैठी रही। उसके बाद मेरे पास बैठकर मेरे साथ बातें करती रही। शिखा मेरी पत्नी की बड़ी बहन थी। मेरी पत्नी ने अपनी बहन को हमारे घर की परेशानी भरे हालात के बारे में सुनाना शुरू कर दिया। मैं यही सोच रहा था कि मेरी साली क्या सोचेगी कि यह लड़का हमारी बहन को परेशान रख रहा है। जब मेरी पत्नी ने अपनी बहन को बताया कि वह मिठाई की दुकान पर बैठना चाहती है तो उसकी बहन को भी इस बात पर कोई ऐतराज़ नहीं हुआ। वह कहने लगी, अगर यह दुकान पर बैठ जाएगी तो कोई बात नहीं, और वैसे पत्नी ही तो पति के बुरे हालात के वक्त काम आती है। अगर वह आपका साथ दे रही है तो इसमें क्या बुरी बात है। और फिर अगर आपकी पत्नी ही आपका साथ नहीं देगी तो फिर आपका साथ कौन देगा, क्योंकि इस अनजान शहर में आपका कोई भी नहीं है। मैं तो अभी भी आपसे यही कहती हूँ कि आप इस शहर से या तो विदेश आ जाओ या फिर गांव अपने माता-पिता के पास चले जाओ। अगर आपको अच्छा नहीं लगता सोनिया को दुकान पर बैठाना तो फिर आपको जो ठीक लगे आप वह कर लो। आप दोनों अपनी मर्जी के मुताबिक जैसा ठीक लगे वैसा कर सकते हो। हमें तो कोई परेशानी नहीं। हम इस बारे में किसी को नहीं बताएंगे कि सोनिया दुकान पर बैठती है। मेरी साली ने मुझे अच्छी तरह से समझा दिया था। फिर मैंने सोचा कि चलो मैं अपनी पत्नी को परमिशन दे देता हूं। मेरी साली दो दिन हमारे घर पर रुककर जाने लगी तो जाते जाते उसने अपनी बहन से कहा कि वह अगले महीने फिर से हमारे घर आएगी। मैंने अपनी पत्नी से कहा कि सब ठीक तो है, तुम्हारी बहन इतनी जल्दी विदेश से दुबई क्यों आएगी, तुम्हें उससे क्या कोई पर्सनल काम है या फिर तुम्हारी बहन को तुमसे कोई काम है?
तो मेरी पत्नी कहने लगी, नहीं ऐसी तो कोई बात नहीं, दरअसल मेरी दीदी का देवर यहाँ पर काम करता है, इसलिए वह अपने देवर के पास भी कभी कभी आ जाती है, इसलिए वह कहने लगी होंगी कि कभी कभी हम हमसे भी मिलने आ जाया करेंगी। मैंने अपनी पत्नी से कहा कि चलो ठीक है, यह तो अच्छी बात है, क्योंकि मैं तो अभी कहीं जाने की हालत में नहीं था। डॉक्टर ने मुझे सफ़र करने के लिए मना किया था और फिर मेरी हालत इतनी बुरी थी कि मैं सफ़र कर भी नहीं सकता था और अपनी पत्नी को उसके मायके वालों से भी नहीं मिलवाने के लिए लेकर जा सकता। अच्छी बात थी कि उसके मायके वाले खुद यहाँ आने लगे थे। इसमें मेरा ही फ़ायदा था कि मेरी पत्नी अपने घर वालों से यहीं पर मिलेगी, मुझसे अपने मायके जाने की जिद नहीं करेगी। अगले दिन मैंने अपने एक दोस्त को फ़ोन किया और उससे कुछ पैसे उधार मांगे, क्योंकि मेरे पास मिठाई बनाने के सामान के लिए अब पैसे बिल्कुल ख़त्म हो चुके थे। आज जो मेरे पास मिठाई रखी हुई थी, अगर यह नहीं बिकती तो फिर कल पता नहीं हम क्या करते, क्योंकि हम लोग वैसे ही नुकसान में जा रहे थे। मेरी पत्नी पहले आस पड़ोस के लोगों के यहाँ चक्कर लगा कर आई थी। कहने लगी, मैं थोड़ी देर पड़ोस की औरतों के पास बैठने के लिए जा रही हूँ। मैंने कहा, तुम क्यों जा रही हो? तो मेरी पत्नी कहने लगी कि मैं लोगों के घरों में जाकर कहकर आऊंगी कि यह मेरे हाथ की शुद्ध बनी हुई मिठाई है, मेरी मिठाई खाने से आप लोगों को कोई बीमारी नहीं लगेगी और ना ही मेरी मिठाई में कोई मिलावट होगी। यह बात अभी तक लोगों को नहीं पता है। लोगों को लगता है कि हम मार्केट से ही मिठाई खरीद कर बेचते हैं, तभी कोई हमारी मिठाई खरीदने नहीं आता। जब लोगों को ये बात पता चलेगी कि यह घर पर बनी हुई मिठाई है और शुद्ध मिठाई है, तो लोग खुद चलकर हमारे पास आएंगे और हमारी मिठाई को टेस्ट करेंगे। जब टेस्ट करेंगे तो उन्हें मिठाई बहुत पसंद आएगी। उसी के बाद तो हमारी मिठाई की बिक्री होने लगेगी। और सबसे अच्छी बात यह है कि जब औरतों को पता चलेगा कि मैं मिठाई बेच रही हूँ, तो औरतें भी यहाँ पर मिठाई लेने के लिए आ जाया करेंगी। हमें अपनी मिठाई की थोड़ी बहुत पब्लिसिटी तो करनी ही होगी ना, तभी तो हमारा काम चलेगा। मेरी पत्नी सिर्फ हमारे मोहल्ले के ही कुछ घरों में गई थी, उसके बाद वापस आ गई और उसके बाद मेरी पत्नी कहने लगी कि आप मेरे लिए भगवान से प्रार्थना करो कि आज यह मिठाई बिक जाए, सब कुछ ठीक हो जाएगा, हमारे घर के हालात भी बेहतर हो जाएंगे। थोड़ी देर के बाद मेरी पत्नी मिठाई की दुकान पर बैठ गई। एक कस्टमर औरत आई तो मेरी पत्नी ने उसे मिठाई दी। वह औरत लगभग तीन किलो मिठाई खरीद कर ले गई थी। मेरी पत्नी इस बात से बहुत खुश हुई। मैंने उससे कहा कि एक कस्टमर से काम नहीं चलेगा, अगर आज हमारी यह सारी मिठाई नहीं बिकी तो फिर हमें यह मिठाई बच्चों में बांटनी पड़ेगी और कल की मिठाई बनाने के लिए हमारे पास पैसे नहीं बचेंगे। भगवान से यही प्रार्थना करता हूँ कि हमारी आज की सारी मिठाई बिक जाए ताकि हम नुकसान में ना जाएं। मैं बैठे बैठे बहुत थक गया था और टेंशन की वजह से मेरे सर में भी बहुत दर्द हो रहा था, इसलिए मैं आराम करने के लिए कुछ देर अपने कमरे में जाकर लेट गया और अपनी पत्नी से कहा कि तुम दुकान का ध्यान रखना। मैं जब आराम करने के लिए लेट गया तो मुझे नींद आ गई। अचानक जब मेरी आंख खुली तो मुझे सोते हुए चार घंटे हो गए थे। मैं घबराकर लंगड़ा आता हुआ अपनी दुकान पर गया। मैं यही सोच रहा था कि आज भी मिठाई नहीं बिकी होगी। मैं अपनी बैठक में गया और पत्नी से कहने लगा, क्या हुआ, आज भी मिठाई नहीं बिकी होगी ना? तो मेरी पत्नी खड़ी हुई और मुस्कुराने लगी और कहने लगी, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, आज मैंने सारी मिठाई बेच दी है। मेरी पत्नी ने सारे पैसे उठाए और मेरी तरफ बढ़ाने लगी। मुझे तो ये सब देखकर बड़ी हैरानी हुई। मैंने जब दुकान की तरफ नज़र घुमाई तो दुकान की सारी मिठाई खत्म हो चुकी थी। यह बात सच थी कि मेरी पत्नी ने सारी मिठाई बेच दी थी और वह उसी बिकी हुई मिठाई के पैसे मुझे दे रही थी। मैं हैरान रह गया था कि इन तीन चार घंटे में मेरी दुकान खाली हो गई थी। मेरी दुकान की सारी मिठाई बिक चुकी थी। मुझे लगा कि मेरी पत्नी मजाक कर रही है या फिर मैं कोई सपना देख रहा हूं। लेकिन जब मैंने दुकान की तरफ देखा तब यकीन करने के अलावा मेरे पास कोई और चारा भी नहीं था। मिठाई के सारे बर्तन खाली पड़े हुए थे और पैसे भी उतने ही थे जितने कि आज की सारी मिठाई के बनते थे। हमारी सारी मिठाई लगभग दस हजार की बिक गई थी। मेरी पत्नी ने कहा कि इनमें से आधे पैसे मुझे दे दो ताकि मैं कल की मिठाई बनाने का सामान ला सकूं। मैंने आधे पैसे अपनी पत्नी को दे दिए और उसके बाद मेरी पत्नी खुद सामान लेने के लिए घर से निकल गई। मैं बड़ा हैरान था कि आज हमारी सारी मिठाई बिक गई थी। अब हर दिन ऐसा ही होने लगा था। जब मेरी पत्नी दुकान पर मिठाई बेचने के लिए बैठती तो सारी मिठाई बिक जाती थी। मेरी पत्नी के पास औरतें और मर्द दोनों ही मिठाई खरीदने के लिए आते थे। लोग काफ़ी खुशी खुशी मिठाई लेकर जाने लगे थे। दोस्तों, कहानी कैसी लगी? अपनी राय ज़रूर देना। साथ ही साथ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।